बिल्कुल। सीएम साहब, देखिए जब बात उपलब्धियों की होती है तो कहीं ना कहीं आरोप भी साथ के साथ उठने लगते हैं। अगर सरकारी स्कूलों की बात कर लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि देखिए हाल ही में आम आदमी पार्टी ने यह सवाल उठा दिया हिमाचल प्रदेश की सरकार पर कि सरकार के जो स्कूल हैं हिमाचल प्रदेश के अंदर उनकी हालत काफी खस्ता है। यहाँ तक कि आप भी भली भांति जानते होंगे कि दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने तो ट्वीट करके ये तक भी चैलेंज दे दिया कि एक बार आप दिल्ली के स्कूल आकर देखिए, हम भी हिमाचल प्रदेश के स्कूल आकर देखते हैं और उसके बाद इस पर चर्चा की जाएगी। क्या कहेंगे दिल्ली के सरकारी स्कूल आ, आपने देखे होंगे या नहीं, ये बात की बात है, लेकिन प्रदेश के सरकारी स्कूलों की हालत क्या है, उनकी अवस्था क्या है, वो आप भली भांति जानते हैं, क्या कहेंगे सर?
देखिए, मैं एक बात तो बड़ा मैं स्पष्ट कहना चाह रहा हूं कि हिमाचल भौगोलिक दृष्टि से कठिन प्रदेश है।
जी।
वहां हमको पांच बच्चों के लिए भी स्कूल खोलना पड़ता है और दिल्ली के साथ कंपैरिजन उसका किया नहीं जा सकता है।
हम्म। जी।
और सिसोदिया जी जो बात कह रहे हैं, मैं इतना कहना चाह रहा हूं, दिल्ली के स्कूल हमने एक नहीं अनेक पहले देखे हैं। आज भी मैं दिल्ली में हूं, मैं आज भी मैं जा सकता हूं कहीं भी स्कूल देखने के लिए। ऐसा नहीं है कि इस प्रकार से दस स्कूल बना करके वो ऐसा पूरा दुनिया में, देश में ऐसा एक माहौल खड़ा कर दें कि भाई दिल्ली ने पता नहीं क्या कर दिया।
हम्म।
हम एजुकेशन में दिल्ली से पीछे नहीं है। हमारे पास साधन की कमी हो सकती है, सुविधा की कमी हो सकती है, लेकिन हमारे हिमाचल प्रदेश में Talent की कमी नहीं है।
जी।
बच्चे बहुत हमारे पास ऐसे बच्चे हैं ग्रामीण क्षेत्रों में, सरकारी स्कूलों में, वो जो प्राइवेट स्कूलों में बहुत एयर कंडीशन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों से भी बहुत बेहतरीन परफॉर्म करने वाले करने वाले बच्चों में है। और दूसरी बात में तो केरला केरला के बाद अगर दूसरा शिक्षा की दृष्टि से अगर हम हम इसकी बात कहें, आ, आ, हमारी परसेंटेज की अगर हम पूरा बात करें हिमा, हिमाचल प्रदेश की लिटरेसी रेट की अगर मैं बात पर्टिकुलर करूं तो हम केरल से पीछे नहीं, केरल से आगे हो चुके हैं।
जी।
उनको इस बात की जानकारी होनी चाहिए।
बिल्कुल।
तो ऐसे में वो बिना वजह के राजनीतिक मकसद के साथ बातें कह रहे हैं, लेकिन हिमाचल की परिस्थितियां अलग तरह की हैं, कठिनाई है। वहां इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमने बहुत काम अब कर अब के इस पांच वर्ष में किया है, एक्सपेंशन पर भी काम किया है, नए स्कूल भी, नए संस्थान भी खोले हैं, लेकिन आने वाले समय में हमारा फोकस ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर पर होना है। वहां पर स्टाफिंग प्रॉपर हो, वहां इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपर हो, ये इस बात को सुनिश्चित करने के लिए हमने हिमाचल प्रदेश में शुरू किया है। और इसी के लिए मैं उनको कहना चाह रहा हूं, जो योजना हमने हिमाचल प्रदेश में शुरू की है, एक विशेष तौर से अटल आदर्श विद्यालय की अगर हमने जो कल्पना की है, उन जब वो बन करके, तो वो नई कल्पना है, अभी हमने शुरू किया है, उसका कुछ जगह काम शुरू हुआ है। जब वो विद्यालय शुरू हो जाएंगे तो दिल्ली वाले हिमाचल पढ़ने के लिए आएंगे। सिसोदिया जी भी अपने अपने जो है अपने बच्चों को हिमाचल पढ़ने के लिए भेजेंगे ऐसे स्कूलों में, ये मैं कहना चाह रहा हूं उनसे।
जी। बिल्कुल। सीएम साहब, क्योंकि स्कूलों का जिक्र हो रहा है तो मेरे ध्यान में ये भी बात आई कि आप सरकारी स्कूलों में खासतौर पर बच्चों के लिए कुछ एग्रीकल्चरल ट्रेनिंग देने के लिए भी बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं। कुछ एक सरकारी स्कूलों में शायद इसकी शुरुआत हो भी चुकी है जहां तक मुझे ज्ञात है। और दूसरी तरफ अगर बात कर ली जाए स्किल डेवलपमेंट के लिए भी वोकेशनल ट्रेनर्स की जो हायरिंग की गई थी कई सरकारी स्कूलों में कुछ प्राइवेट कंपनीज के माध्यम से, उनके लिए भी कई बार पॉलिसीज बनाने का जिक्र किया गया। आप भी कई मौकों पर ऐसे कहते और सुनते दिखाई दिए, लेकिन फिलहाल उनके लिए कोई प्लानिंग, कोई रणनीति तैयार नहीं हुई है।
नहीं, देखिए, ऐसा नहीं है कि प्लानिंग तैयार नहीं है।
जी।
ठीक है, उसमें नया काम इस बात को लेकर के आगे बढ़ाने की ज़रूरत है और उसमें थोड़ा पॉलिसी मैटर पर इश्यूज चले हुए हैं कि किस प्रकार से इस पॉलिसी, इसके अंतर्गत जो है हमको पॉलिसी बना करके जो है स्किल के क्षेत्र में जो है बच्चों को आगे जो है ट्रेनिंग देनी है।
जी।
और मैं ऐसा उम्मीद करता हूं कि आने वाले समय में उस दिशा में जो हमारे पॉलिसी के जो प्रोसेस चला है तो उसमें निश्चित रूप से हम बेहतर करेंगे और बेहतर करने के बाद जो है ये भी समाधान निश्चित रूप से होगा आने वाले समय में, ताकि बच्चों को एक्सपोजर एक्सपोजर के साथ साथ जो है वो स्किल के साथ जो है आगे बढ़ने का एक अवसर मिलेगा उनको।
बिल्कुल सर।